Hi, I am Sushmita Banerjee. क्या आपको किसी पे क्रश है? क्या आप उसे बोलना चाहते हो, जाहिर करना चाहते हो, लेकिन डरते हो अरे कहीं थप्पड़ या छप्पड़ ना पड़ जाए? तो आपके इस प्रॉब्लम का सल्यूशन आज मैं आपको बताऊंगी। उससे पहले अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी तो फटाफट जाके देख के आना। वीडियो का टॉपिक था डोंट वेस्ट योर टाइम। तो चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Number one, she tries to talk to you. अगर वो मैसेज पे, फ़ोन पे या आमने सामने बार बार आपसे बात करने की कोशिश करती है, that means आप उनके लिए इम्पॉर्टेंट हो। Number two, she stares at you. Generally लड़कियां किसी लड़के को स्टेयर नहीं करती, और अगर करती है that means आप उनको इंटरेस्टिंग लगते हो और शायद बात आगे बढ़ सकती है। Number three, she smiles around you. अगर आपके आसपास होने से उनके चेहरे पे स्माइल आ जाती है, वो आपके साथ जब भी रहती है मुस्कुराती रहती है और आपका जोक फनी ना भी हो तब भी हंसती है, देन रिमेंबर द सेंटेंस, हंसी तो फंसी। बट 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 अगर उसकी आदत है हर वक्त हंसने की, वो एक्चुअली जॉली टाइप की ही इंसान है, तो बात अलग है। Number four, she tries to take help from you. अगर कोई लड़की एक्चुअली किसी लड़के को लाइक करती है तो कभी-कभी वो खुद ऐसे सिचुएशन क्रिएट करती है जिससे आप उनकी हेल्प कर पाओ, क्योंकि उनके लिए आप उनके सुपर हीरो हो। Number five, observe her dressing style. अगर कोई लड़की एक्चुअली में जैसी है, जैसे स्टाइलिंग करती है, आपसे मिलने के टाइम अगर कुछ ज़्यादा ही सजती संवरती है या उसकी स्टाइल बदल जाती है तो वो डेफिनेटली आपको लाइक करती है। तो दोस्तों, इन पांच पॉइंट से आप आसानी से पता कर सकते हो कि कोई भी लड़की आपको पसंद करती है या नहीं। अगर आप ऐसे और भी पॉइंट जानना चाहते हो तो वीडियो को लाइक कर देना, तो मैं इसका सेकंड पार्ट बनाऊंगी। अब ये मत सोचो कि थप्पड़ पड़ेगा या घूसा, पॉइंट्स को फॉलो करो। अब ना रहेगा कोई डाउट और ना कोई झांसा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को, तब तक के लिए good bye and test your crush practically.